Hello everyone, welcome back to your own channel Wealth SaGa. दोस्तों जनरली हम लोग अच्छे स्टॉक्स पिकअप जरूर करते हैं, लेकिन उनमें या तो लंबे समय तक बने नहीं रहते या फिर जल्दी एग्जिट कर जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमें उसके अंदर कन्विक्शन होता ही नहीं। किसी ने बताया होता है, हम लोग स्टॉक को बाय कर लेते हैं। सो दोस्तों जिस स्टॉक के बारे में हम लोग बातचीत करने वाले हैं उसमें कन्विक्शन लाने के लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना पड़ेगा, क्योंकि वीडियो में बहुत ही ज़बरदस्त एनालिसिस होने वाली है और वो स्टॉक बहुत ही ज़बरदस्त मोमेंटम भी देने वाला है। सो वीडियो के साथ बने रहें, बहुत ही ज़बरदस्त एनालिसिस आपके सामने है। दोस्तों सबसे पहले तो I want to thank my community section, क्योंकि कम्युनिटी सेक्शन ने मेरे से इस स्टॉक के बारे में आज पूछा गया था और मैंने इस स्टॉक को स्टडी किया, काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिखाई पड़ रहा है। So I want to thank my community members for asking really good questions. दोस्तों स्टॉक के बारे में बात करें, आपको नाम तो पता चल ही जाएगा ऑफ कोर्स, लेकिन पहले हम लोग इसके फंडामेंटल्स के इंपॉर्टेंट नंबर्स को ध्यान में रखते हैं। दोस्तों इस स्टॉक के बारे में अगर हम लोग बात करें, कोई भी प्रमोटर होल्डिंग प्लेज नहीं है। डेट टू इक्विटी रेशियो 0.16, जो कि बताता है ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल डेट है। Return, return on equity is close to 11%, return on capital employed is close to 15% plus. इसके अलावा कंपनी एक पॉजिटिव फ्री कैश फ्लो भी जनरेट करता है, एक बहुत ही ज़बरदस्त फ्री कैश फ्लो जनरेट करता है। इसके अलावा दोस्तों स्टॉक के वैल्यूएशन के बारे में बात करते हैं। Let's talk about the valuation of the stock. Stock is trading at 27.9 price to earning ratio, जो कि बताता है कि स्टॉक एक बहुत ही रीजनेबल वैल्यूएशन पे है as far as its peers are concerned. दोस्तों 73,732 करोड़ की मार्केट कैप का स्टॉक है, निफ्टी 50 का स्टॉक है, तो बहुत ही सेफ, बहुत ही शानदार फंडामेंटल्स का ये स्टॉक है। लेकिन दोस्तों धंधा क्या कर रहा है, कैसा बिजनेस कर रहा है, उसको हम लोग ऑब्जर्व करेंगे। तो अगर हम लोग जून टू थाउजेंड, you know, जून 2021, सितंबर 2021 और दिसंबर 2021 के रिजल्ट्स को आंकें, दैट इज़, you know, जो अभी इसके क्वार्टर, तीन क्वार्टर के रिजल्ट्स गए हैं 1 2 3, उनको, उनको हम लोग, you know, ध्यान में रख के एनालिसिस करें और देखें कितना कंपनी प्रॉफिट जनरेट कर रही है। तो रेवेन्यू जो कि जून में था फोर नाइन, सारी की सारी वैल्यू दोस्तों करोड़ में है, 49451 से अगर हम लोग बात करें नेट इनकम की, वो थी 3804 करोड़। इसके अलावा हम लोग सितंबर क्वार्टर के बारे में बात करें, रेवेन्यू आया 57869 करोड़, बढ़ के आया। नेट इनकम के बारे में बात करें तो नेट इनकम में भी सब्सटैंशियल जंप दिखाई पड़ रहा था। ओके, अब हम लोग क्वार्टर थ्री के बारे में बात करते हैं, दिसंबर क्वार्टर के बारे में बात करते हैं। Revenue has come at 53383 crore और नेट इनकम आया है 7093 करोड़। तो आपको क्वार्टर 1, क्वार्टर 2, क्वार्टर 3 तीनों क्वार्टर्स में शानदार जंप दिखाई पड़ रहा है as far as revenue is concern. Profitability में भी आपको अच्छा खासा जंप दिखाई पड़ रहा है। लेकिन दोस्तों चूंकि कोविड की जो 1 2 3 वेव्स खत्म हो चुकी हैं, इतना शानदार फार्मास्यूटिकल बिजनेस हो सकता है परफॉर्म आगे ना करे, इसको ध्यान में रखते स्टॉक में ऑलरेडी अच्छा खासा कंसोलिडेशन ऑलरेडी हो चुका है।
दोस्तों स्टॉक का नाम है डॉक्टर रेड्डीज। पिछले एक महीने में स्टॉक तकरीबन 15% के आसपास जंप कर चुका है, जबकि सेक्टर भागा है 9% के आसपास, सेंसेक्स भागा है 11% के आसपास। तो स्टॉक ने अच्छा खासा मोमेंटम ऑलरेडी गेन करना शुरू कर दिया। लेकिन हम लोग अगर बात करें पिछले एक साल के परफॉर्मेंस की, तो पिछले एक साल में स्टॉक ने लगाए थे highs of five five seven four crore, five five, beg pardon, five five seven four के हाइज लगाए थे। तो 5574 से स्टॉक सब्सटैंशियली करेक्ट ऑलरेडी हो चुका है। ऑलरेडी फाइव टू सिक्स परसेंट के करेक्शन पे स्टॉक आपको मिल रहा है, जबकि सेक्टर रहा है 10% ऊपर और सेंसेक्स रहा है 20% ऊपर। तो आप ये कहें कि स्टॉक में प्राइस करेक्शन और टाइम करेक्शन ऑलरेडी अच्छा खासा हो चुका है। तो ये तो बात हो गई शॉर्ट टर्म की। आप लोग बात किया, हम लोग ने एक महीने की बात करी, एक साल के परफॉर्मेंस की, लेकिन लंबी अवधि के लिए स्टॉक कैसा है उसको आप ऐसे ही जान सकते हैं कि पिछले 3 साल में स्टॉक ने दिए हैं 60% रिटर्न्स। अगर आपने एफडी में लगाए होते तो आपको कितने रिटर्न मिलते हैं? 20-25% रिटर्न से ज़्यादा रिटर्न आपको नहीं मिलने वाले। लेकिन दोस्तों 3 साल में स्टॉक ने दिए हैं 60% के रिटर्न, जो कि कहीं ज़्यादा बेहतर हैं सेंसेक्स और निफ्टी। अगर आप निफ्टी के इंडेक्स में लगाए होते या फिर ई टी एफ बाय किया होता, उससे भी बेहतर रिटर्न दे रहा है और सेक्टर के इन लाइन रिटर्न दे रहा है। दोस्तों सेक्टर का लीडर स्टॉक है, इसलिए दोस्तों स्टॉक में आपको लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करके इस स्टॉक को छोड़ना बनता है। दोस्तों फंडामेंटल्स को तो हमने काफ़ी स्टडी करा, अभी हम लोग देखते हैं टेक्निकली स्टॉक कैसा दिखाई पड़ रहा है। सो दोस्तों कई सारे इंडिकेटर्स होते हैं जो कि बताते हैं स्टॉक वीक है, स्टॉक स्ट्रॉन्ग है, स्टॉक वॉलेटाइल है, स्टॉक कैसा चल रहा है। तो ओवरऑल अगर आप देखें सभी यू नो काफ़ी सारे इंडिकेटर्स हैं दोस्तों, उसकी समरी को देखें तो हमें दिखाई पड़ता है stock is a very very strong buy. Although मैं ज़्यादा इंडिकेटर्स वगैरह को स्टडी करके रिजल्ट निकालने की कोशिश नहीं करता हूँ, लेकिन ओवरऑल अगर आप एक समरी देखें तो आपको एक इनपुट मिलता है कि स्टॉक कितना स्ट्रॉन्ग है। तो स्टॉक काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाई पड़ रहा है as far as technical indicators are concerned. And the best news is कि स्टॉक अपने सभी शॉर्ट टर्म मूविंग एवरेजेस के ऊपर ऊपर ट्रेड कर रहा है। मतलब स्टॉक काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। सिर्फ स्टॉक का जो एक ही एक ही moving average, that is 200 exponential moving average, उसके नीचे ट्रेड कर रहा है। अदरवाइज स्टॉक 5 डे मूविंग एवरेज, 10, 20, 50, 100 सभी मूविंग एवरेजेस के ऊपर आ गया है, जो कि बताता है कि स्टॉक एक यहाँ से बहुत ही स्ट्रॉन्ग कॉन्टेंडर है और बहुत ही स्ट्रॉन्ग बाइंग के सिग्नल आपको दिखाई पड़ रहे हैं। अब दोस्तों चार्ट को स्टडी करते हैं। चार्ट को स्टडी करने से पहले एक बार ये देखते हैं कि स्टॉक में कैसे डिलीवरी चल रही है। तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन के बारे में बात करें तो स्टॉक करीब 2.5 से 3% के आसपास ऊपर था। 45% की शानदार स्टॉक में डिलीवरी हुई है। मतलब 45% ऑफ द पीपल जिन्होंने इस स्टॉक में ट्रेड किया वो इस स्टॉक को वापस अपने डीमैट अकाउंट में लेकर के गए, डिलीवरी लेकर के गए, विच क्लियरली डिमॉन्स्ट्रेट्स कि स्टॉक एक स्ट्रॉन्ग बाइंग कॉन्टेंडर है फ्रॉम हेयर ऑन। लेकिन हम लोग बिना चार्ट को स्टडी करें स्टॉक में बाइंग नहीं करते हैं, जैसे कि आप लोग ऑलरेडी जानते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको दोस्तों बताया था, स्टॉक ने अपने 5700 के हाइस, 5700 रुपीज़ का ये स्टॉक है और ये स्टॉक एज लो एज 3800 के आसपास चला गया था।
लेकिन दोस्तों हम लोग कभी भी we don't buy weak stock, we buy strong stocks, we buy strong stocks जहाँ पे अच्छी वैल्यू है, वी बाय स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स जहाँ पर अच्छे खासे वैल्यूएशन के साथ साथ हमें एक, एक स्ट्रेंथ आती हुई दिखाई पड़ रही है। सो ये स्टॉक एक अच्छी बाइंग, अच्छी वैल्यू बाइंग होने के साथ साथ आपको स्ट्रॉन्ग होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आप देखिए स्टॉक में एक inverted head and shoulder pattern को ब्रेक करता हुआ दिखाई पड़ रहा है, उसके लेवल को, नेकलाइन को ये ब्रेक कर रहा है। और दोस्तों यहाँ से स्टॉक का जो सबसे पहला रेजिस्टेंस मुझे दिखाई पड़ रहा है वो है 4700, जो कि मोटा-मोटा यहाँ से आपको 7 से 8% के रिटर्न्स शॉर्ट टर्म में देने के लिए तैयार है। And the best news is कि इसमें जो ब्रेकआउट हुआ है वो अच्छे वॉल्यूम के साथ हुआ है, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स भी काफ़ी स्ट्रांग हो रखी है, 60 के ऊपर चली गई है, जो कि बताता है कि ये स्टॉक यहाँ से आराम से 10 से 15% के रिटर्न शॉर्ट टर्म में देने के लिए तैयार हो रखा है। तो लास्ट डे जो ब्रेकआउट हुआ है वो कैसा हुआ है उसको ऑब्जर्व करते हैं। तो लास्ट डे जो ब्रेकआउट हुआ उसको अगर आप अगर ऑब्जर्व करें, that is eighth of April को, तो एट्थ ऑफ अप्रैल को मॉर्निंग से स्टॉक थोड़ा सा पॉजिटिव था, गैप अप ओपन हुआ। उसके बाद इसने जो इसका रेजिस्टेंस वाला जो लेवल है three four three five zero, four three five zero के लेवल को ब्रेकआउट दिया और एक बार रीट्रेस करने की कोशिश करी और उस स्टॉक ने ऑलमोस्ट 4500 के लेवल को टच करने की कोशिश करी और वहाँ से रीट्रेस होकर के 4430 के आसपास क्लोज हुआ है। अगर आप मुझसे पूछें कि sir what is the best buying level for the stock, तो मेरे हिसाब से दोस्तों अगर आपको स्टॉक को बाय करना है तो हो सकता है स्टॉक 4400 के आसपास रिट्रेस करे, 4400, 4380 के आसपास स्टॉक रिट्रेस करे। सो अगर बाई चांस स्टॉक इस बाइंग जोन पे मिलता है 4350 से 4400, तो मेरे हिसाब से दोस्तों इस बाइंग जोन पे स्टॉक को एक्यूमुलेट करने की अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करना चाहिए, चाहे आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो या फिर एक स्विंग, स्विंग ट्रेडर या मोमेंटम ट्रेडर हो, क्योंकि दोस्तों यहाँ से मुझे स्टॉक काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिखाई पड़ रहा है। लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर्स को इस, इस रेंज में एक, एक जीटीटी ऑर्डर प्लेस करना चाहिए। और दोस्तों आपको मालूम ही है कि dr reddy happens to be one of the best stocks in pharmaceutical sector. तो दोस्तों कैसा लगा आपको वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में एक तो बताइएगा, साथ में आ, कौन से फार्मास्यूटिकल स्टॉक्स में आप इन्वेस्टेड हैं, do let me know in the comment section. I will be glad to know them. And of course if you have any question do ask us in the comment section. और किस स्टॉक का आप चाहते हैं मैं वीडियो पोस्ट करूं, किस स्टॉक की एनालिसिस आप चाहते हैं मैं अगले वीडियो में पोस्ट करूं, do let me know. I will definitely try to make it. Bye bye for now.